हेलो प्यारे बच्चों, आज हम आपकी हिंदी की बुक का जो आठवां पाठ है, जहाँ चाह वहाँ राह, ये पाठ पढ़ेंगे। इस पाठ में बताया गया है कि यदि किसी के मन में कोई काम करने की चाहत हो, कोई काम करने की इच्छा हो तो उसके लिए वो काम असंभव नहीं होता। बस मन में एक दृढ़ संकल्प होना चाहिए कि मैंने ये काम करना है तो इंसान हर काम कर सकता है। तो आइए इसको पढ़ना शुरू करें। दीपा अपनी कक्षा से निकलकर पुस्तकालय की ओर जा रही थी। पुस्तकालय क्या होता है? स्कूल या कॉलेज या बड़ी बड़ी जो संस्था होती है, उनमें एक बड़ा सा कमरा होता है जिसमें पढ़ने के लिए बहुत सारी पुस्तकें रखी होती हैं, उसको पुस्तकालय बोलते हैं। तो दीपा किधर जा रही थी? पुस्तकालय की ओर जा रही थी। तभी पीछे से किसी ने आवाज़ दी, पीछे से किसी ने आवाज़ दी। उसने मुड़कर देखा तो उसका सहपाठी सहपाठी कौन? साथ पढ़ने वाला अंकुर। दीपा के सहपाठी का क्या नाम था? अंकुर खड़ा था। दीपा ने मुस्कुराकर कहा, आओ अंकुर, तुम्हारी पढ़ाई कैसी चल रही है? अंकुर बोला, पढ़ाई तो ठीक चल रही है, पर मेरे पास कुछ विषयों की पुस्तकें नहीं हैं। तुम तो जानती हो मेरे पिताजी की आमदनी आमदनी मीन आय, कमाई बहुत कम है। तो दीपा ने क्या पूछा था अंकुर से कि बताओ तुम्हारी पढ़ाई कैसी चल रही है? तो अंकुर ने क्या उत्तर दिया कि पढ़ाई तो अच्छी चल रही है, लेकिन मेरे पास कुछ पुस्तकें नहीं हैं पढ़ने के लिए। उनसे पुस्तकें खरीदने के लिए रुपए मांगना मुझे अच्छा नहीं लगता। तो ये भी प्रश्न है कि अंकुर को अपने पिताजी से रुपए मांगना अच्छा क्यों नहीं लगता? क्योंकि उनकी कमाई बहुत कम है, इसलिए अच्छा नहीं लगता। दीपा ने कहा, हमारे विद्यालय में ऐसे बहुत से विद्यार्थी हैं। विद्यार्थी कौन? छात्र, जिनके पास किसी न किसी विषय की पुस्तकें नहीं हैं। मैं सोचती हूँ उनके लिए पुस्तकों का कोई प्रबंध किया जाए। प्रबंध का मतलब इंतज़ाम किया जाए। अंकुर ने कहा, तुम भला अकेले क्या कर सकती हो? अंकुर ने क्या कहा दीपा को? तुम अकेले क्या कर सकती हो? पुस्तक बैंक खोलना तो सरकार का काम है। पुस्तक बैंक क्या होता है? पुस्तक बैंक पुस्तकालय को ही बोलते हैं। जैसे तुमने बैंक, रुपयों वाला बैंक तो सुना होगा ना, उसमें रुपए रखे होते हैं। पुस्तक बैंक होता है जिसमें बहुत सारी पुस्तकें रखी होती हैं, उसको पुस्तक बैंक कहा जाता है, पुस्तक बैंक। कुछ दिनों में जब पुस्तक बैंक खुल जाएगा, पुस्तक बैंक आप समझ गए ना, जहाँ बहुत सारी पुस्तकें रखी हों उसको पुस्तक बैंक कहा जाता है। खुल जाएगा तो यह कठिनाई नहीं रहेगी। देखो अंकुर, छोटी छोटी बातों के लिए सरकार का मुँह ताकना ठीक नहीं है। मुँह ताकना का मतलब सरकार की मदद लेना या सरकार की तरफ देखना। छोटी छोटी बातों के लिए सरकार की तरफ नहीं देखना चाहिए, मुँह ताकना। ये आपके आगे मीनिंग है, इसमें दिया हुआ भी है। मुँह ताकना मीन भरोसे रहना, सरकार के भरोसे नहीं रहना चाहिए, सरकार की मदद नहीं लेनी चाहिए छोटे छोटे कामों के लिए। हमें खुद भी आगे आना चाहिए। अपनी सहायता आप करने से हमारी उन्नति, उन्नति माने तरक्की, विकास शीघ्र हो सकती है। शीघ्र माने जल्दी, हमारा विकास जल्दी हो सकता है यदि हम अपनी, अपना काम खुद करें। दीपा ने दृढ़ता से कहा, दृढ़ता माने मजबूती से, मजबूती से। अंकुर ने हँसते हुए कहा, दीपा, पुस्तक बैंक खोलने के लिए हजारों रुपयों की आवश्यकता होती है, इतने रुपए हम कहाँ से लाएँगे? क्योंकि पुस्तकों को तो रुपये लगते हैं भाई, खरीदते हैं तब। यह सुनकर दीपा मुस्कुराते हुए बोली, इस बारे में अभी कुछ मत पूछो, मैं तुम्हें बाद में दिखलाऊँगी कि विद्यार्थी चाहें तो सब कुछ कर सकते हैं। अंकुर को फिर हँसी आ गई। वह बोला, तुम चाहो तो बहुत कुछ कर सकती हो, पर अभी तो मुझे बस एक पुस्तक की आवश्यकता, आवश्यकता मीन ज़रूरत है, उसके बिना मेरा अध्ययन, अध्ययन मीन पढ़ाई रुक रही है।
दीपा चलते हुए बोली, चिंता मत करो, मेरे घर आ जाना, तुम्हें जो पुस्तक चाहिए मुझसे ले लेना। तो देखा प्यारे बच्चों, इस प्रकार हमें गरीब बच्चों की सहायता करनी चाहिए। अगले दिन दीपा ने अपनी अध्यापिका को बताया कि वह एक पुस्तक बैंक खोलना चाहती है। दीपा ने किसको बताया? अपनी अध्यापिका को। वह क्या खोलना चाहती है? पुस्तक बैंक। पुस्तक बैंक से निर्धन बच्चों को पुस्तकें निःशुल्क दी जाएँगी। निःशुल्क मीन बिना रुपयों की, बिना फ़ीस के, निःशुल्क होती है बिना फ़ीस, बिना रुपयों को के दी जाएँगी पुस्तकें। पुस्तक बैंक के लिए पुस्तकें खरीदने के लिए विद्यार्थियों, शिक्षकों, शिक्षक कौन? अध्यापक और शहर के लोगों से चंदा लिया जाएगा। चंदा होता है लोगों से रुपया लिया जाएगा। रुपया होता है अच्छे काम के लिए लोगों से दान, दान के रूप में जो रुपया लिया जाता है उसको चंदा कहा जाता है। अध्यापिका दीपा की बात सुनकर बहुत प्रसन्न हुई। उन्होंने कहा, शाबाश दीपा, जो काम सरकार करना चाहती है उसे पहले ही आरंभ करके, आरंभ मीन शुरू करके हम एक अच्छा कदम उठाएँगे। तुम्हारे इस विचार से हम सब लोग सहमत हैं। सहमत का मतलब हम आपके विचार के साथ हैं। उसी दिन स्कूल के विद्यार्थियों और अध्यापक अध्यापिकाओं की एक सभा बुलाई गई। सभा का मतलब एक मीटिंग बुलाई गई, सब इकट्ठे हुए। इसमें पुस्तक बैंक खोलने पर विचार हुआ, बातचीत हुई। इस विचार से सभी लोग सहमत थे। सहमत का मतलब एकमत थे, संतुष्ट थे। दीपा ने पुस्तक बैंक के लिए चंदा इकट्ठा करना शुरू कर दिया। चंदा समझते हो ना? सभी लोगों ने दिल खोल कर चंदा दिया। दिल खोल करके मतलब बहुत सारा खूब चंदा दिया। किसी ने रुपए दिए तो किसी ने पुस्तक बैंक के लिए पुरानी पुस्तकें दी। शीघ्र ही पुस्तक बैंक खुल गया। पहले ही साल विद्यालय के लगभग 200 निर्धन विद्यार्थियों, निर्धन मीन गरीब विद्यार्थियों को पुस्तक बैंक ने पुस्तकें दी। ये पुस्तकें उन विद्यार्थियों से परीक्षा के बाद वापस ले ली गई। प्रमुख बात यह थी कि निर्धन विद्यार्थियों से पुस्तक बैंक के लिए एक रुपया भी चंदा नहीं लिया गया था। बच्चों, गुजरात में बनासकांठा बनासकांठा नाम का एक ज़िला है। गुजरात जो राज्य है, उसमें एक ज़िला है बनासकांठा। इसी ज़िले के एक छोटे से हाई स्कूल में यह पुस्तक बैंक खोला गया है। तो दीपा ने यह पुस्तक बैंक कहाँ पर खोला? कहाँ के रहने वाले दीपा? गुजरात राज्य की बनासकांठा ज़िले में। यह बैंक इस बात का उदाहरण है कि विद्यार्थी चाहें तो परिश्रम से, परिश्रम माने मेहनत से नई राह स्वयं बना सकते हैं, स्वयं मीन खुद बना सकते हैं। जहाँ चाह होती है, जहाँ इच्छा होती है, वहाँ राह निकल ही आती है। तो प्यारे बच्चों, आपने देखा कि सभी बच्चे मिल करके, अध्यापक मिल करके, लोग मिल करके कुछ भी काम कर सकते हैं। तो हमें भी अगर निर्धन बच्चों को अपनी पुस्तकें देकर उनकी मदद करनी चाहिए। आप इस पाठ को पढ़ेंगे, इसमें जो कठिन शब्द हैं वो तीन तीन बार लिखेंगे। अगले वीडियो में हम इसका अभ्यास करेंगे। तब तक नमस्कार।